ओम श्री कुष्ण पर्मात्मने नमहा श्रीमत भागवत खथा द्रश्टान्त अने रहस्या श्रीमत भागवत जीमा श्री राम चंद्रजीनु चरित्र बहुज विस्त्रुत रिते वर्न वामा आवियुशा आपने ख्यान चे के वनवास मा प्रवडुत राम लक्ष्मण अने जानकी परन्तु अहीं अयोध्यामा भरत जी व्याकूर छे सिता राम नुस्मरण करता भरत जीनी आँख मा थी आसुज निकलता रहे छे भरत जी चोधा रासु ए रडे छे भरत चरित्रमा तुलसी दास जीने तो समाधी लागी छे लोकोंने खात्री थाई छे के भरत जी ए राम प्रेम नी मुर्ती छे बदाने आनन थेयो भरत जी ये संकल्प करयो के मारे राम ने मलवा वनमा जहूं छे अने एमनी जेने गोशना करी क्यारे लोकों एक कयूं के अमे पन तमारी साथे आविशूं भरत जी ने बदा वंदन करे चे ने प्राथना करे चे अमने पन चित्रकुट साथे लई जाओ भरत जी ये कयूं छे जने आववानी इच्छा होए ते आविशके बदाने आनन थेयो भरत जी ने लीधे अमने राम न दर्शन थवाना चे प्रातक कालमा आंध्रामा भीर थई गी चे बदाने आशा चे रामसिता अयोध्य आवशे व्रुद्धो एक यूंक अमारे पन घर मा रेव न थी अमारे पन राम जी न दर्शन करवाँ चे बरत जी हुकम करयो जेने आववा नीचा होई ते भले आवे बदाना घर नु रक्षन राज्य करशे दिवस पती दिवस विक्ता गया अने वंतर प्रायान थेरूं पहले दिशे बरत जी श्रूंग वेर पूर आवे आचे राजा गुहक बेठा आता सेवो को एकईउ राजा भरत आवे चे पन साथे चतुरंगीनी सेना चे गुरुह के विचारियों भरत लाम लक्षमन साथे युद्ध करवा जाई चे नहीतर सेना लेवानी श्री जरूरती ते कई-कई नो पुत्र चे ते शून न करे पोतानू राज्य निश्कंटक करवा माटे युद्ध करवा ने इच्छाती जाई चे गुहक ना मनमा कुभा आवेओ बिलोने तैयार थवा आगना आपी चे सामे किनारती कोई आपार ना आवे अमिये जीविये चिये क्या सुधी भरत ने गंगा पार उतरवा नहीं दई है रुत मंत्री एक करू भरत जी साथे युद्ध नहीं थाई पन मैत्री थशे तेव मने लागे चे तमे युद्ध न करो तमे परिक्षा करो ए प्रेमती रामजी ने मलवा जाई चे के युद्ध करवा जाई चे ए जुओ गुहक राजाय विचार करो एक डम अविवेक करी युद्ध करों बराबर न थे भरतना भावनी परिक्षा करवा त्रोण प्रकार्मी सामगरी गुहक राजाय साथे लिदी छे राजसिक, तामसिक अने सात्विक, कंडमोल सात्विक छे, मेवा मिठायो राजसिक छे अने मास मदीरा तामसिक छे, मास मदीरा उपर भरत जीनी नजर परशे तो मानिश के तमो गुणी छे, मिठाय उपर नजर परशे तो मानिश के ते वो रजो गुणी छे, पन फलकंद उपर नजर पडशे तो हुँ मानिश के ते सक्ट वड़ मुणी चे। आमाती जेना उपर भरत जीनी नजर पहली पडशे ते प्रमाने भरत नो भाव चे एम हुँ समझीश। मंत्री साथे गुहक राजा मलवा आवे चे। आगल वसिष्ट रूच्षी नो रधतो गुहक राजा ये साश्टांग प्रणाम कर्या। वसिष्टे पाचल जोई कईू भरत रामजी नो खास सेवक तने मलवा आवे चे। मैं सामल्यू चे के गुहके मारा रामजी नी भव सेवा करी चे। रामजी नो सेवक ए शब्द काने आवतनाज भरत जी रतमा थी कुदी पड़ा चे। गुहक ने भेटी पड़ा। साथे सामगरी चे परनतु कोई ना उपर नजर करिद नहीं। बरत जी निर्गुण चथिती मांचे। बरत जी द्रुष्टी निर्गुण चे। राम जी ना स्मरन मां भरत तनमई थाया चे। आहार विहार उपर थी मानवीना मन नी परिक्षा थाया चे। भरत ना मुकमाती राम राम शब्द निकल दो जाये छे। गुहक ने खात्री थेली के बरत जी लड़वा नहीं पान राम जी ने मनावा जाये छे। गुहक राजाये सर्व भीलों ने आगना करी अयोध्यानी प्रजानू स्वागत करो अने भील लोको फड़ फड़ा दिलेई ने क्यां पोँची कया। बरत जी ये गंगा जी ने साश्टांग प्रणाम करया ने कयूं माँ आजे मागवा आवयो छू। जोरी पानी वर मांग हु एहों स्रीय राम पद सहज सने एहु। मारी भावना छे मां मने वर्दान आपो के मने राम चरन प्रेमनों दान मळे। मारो प्रेम दिउसे दिउसे वधे। ते वक्ते गंगा जी मांति थजिए तमे चिंटा नकरो। सर्वनू कल्यान थशे, गंगा जी ये आशिर्वाद आप्याचे, तीर्थराज मने काई जोतू न थी, एटलो ज मागू छूं, अरथन धरमन काम रूची, गतीन चहू निरबान, जनम जन रती राम पद, यह वरदान न आन, प्रिवेनी संगम मां भरत जी ये स्नान करिऊ, गंगा जम्नानो संगम थेऊचे, ग्रान ने भक्तियां यां मल्याचे, आम करतां करतां, त्याना मुख्य मालिक देव, अधिश्टाता देव माधव राईचे, यह भरद्वाज मुनीनो आश्रम चे, एम भरत नो आगमन आगल थाई रहे हूँ छे, हारी ही ओ, कि अरूँ में चे प्राइचे, आम करें भरत नो आहे हूँ एमीजियां घ्रिणाय今 हम कgoingल थेजिबनां करे ओंसम तम्नाना है भरत न कि खटा मिन प्रूमाउटात देव, ग्री बूमाद Dan